आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम SSC CGL जो 2022 का एग्जाम हुआ था, ठीक है, उसके कौन से फिफ्थ दिसंबर, ठीक है, फ़र्स्ट Shift के मैथ्स का सोल्यूशन करने वाले हैं। प्रश्न पहला पढ़िएगा, अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर लेना, चैनल पर नए होना सब्सक्राइब कर लेना। कहा गया नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट यानी उभय जीवाओं की लंबाई, उभय स्पर्श रेखाओं की लंबाई बतानी है। अगर दो वृत्तों के केंद्रों के बीच की दूरी सी वन और सी टू सेंटर है उनके, यानी सेंटर्स के बीच की डिस्टेंस उनके रेडियस के सम के बराबर हो। एक बात बताओ, अगर एक वृत्त है ये, ध्यान से समझना, दूसरा वृत्त है ये, इनके केंद्रों के बीच की दूरी, इसका केंद्र ये है सी वन, इसका केंद्र ये है सी टू, ठीक है, सी टू, ठीक है, सी टू, ठीक है। अब अगर इनके केंद्रों, इसकी त्रिज्या है आर वन, इसकी त्रिज्या है are to, ठीक है। एक बात बताओ, अगर इनके केंद्रों के बीच की दूरी यानी सी वन से सी टू तक की दूरी इनके त्रिज्या के R one plus R two के बराबर है, इसका मतलब ये दोनों टच करते हैं। और अगर दो सर्कल्स टच करते हैं तो उनकी कॉमन टेंजेंट्स यानी उभय स्पर्श रेखाएं कितनी होंगी, एक, दो, और एक इनके पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट यानी एक जहां से टच करते हैं वहां पे एक स्पर्श रेखा खींची जा सकती है। यानी कि दो वृत्त जो एक दूसरे को टच करते हैं उनकी कितनी कॉमन टेंजेंट यानी कितनी उभय स्पर्श रेखाएं होंगी, तीन। समझ आ गया। अगर मान लो कोई दो वृत्त हैं जो टच नहीं करते तो उनकी कितनी कॉमन टेंजेंट्स होंगी, आप कहेंगे चार। मैंने पूछा कैसे, आपने कहा एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक तिरछी, एक मिर्ची। इसको जो सीधी सीधी खींची गई इनको डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट, और इनको जो तिरछी तिरछी खींची गई इनको ट्रांसवर्स कॉमन टेंजेंट यानी तिर्यक उभयनिष्ठ रेखा स्पर्श रेखाएं कहते हैं। समझ आ गया। तो इसका उत्तर तीन हो गया। कहा गया कि कौन सा पेयर नॉन जीरो नंबर्स का है पी और क्यू के लिए जिससे ये संख्या किससे कट जाए, तीन और ग्यारह दोनों से कटे। अगर कोई संख्या को तीन से कटना है तो सम ऑफ डिजिट्स तीन से कटना चाहिए। आपको पता है छः तो तीन से कट रहा है, बचा कितना, सेवन, फोर, पी, क्यू और जीरो। ये किससे कटना चाहिए, ये आपका कटना चाहिए तीन से। तो सात चार ग्यारह, ग्यारह में कितना तक कट जाएगा, नौ तक कट जाएगा, यानी आपका जो सम आएगा वो बचेगा दो प्लस पी प्लस क्यू। अब अगर हमारी संख्या को तीन से कटना है तो two plus P plus Q की कोई ऐसी वैल्यू होनी चाहिए जो तीन से कट जाए। अगर हम पी और क्यू दो लें, दो दो, तो दो दो चार दो छः, यानी ये कट जाएगा। अगर पाँच चार नौ लें तो नौ दो ग्यारह, तीन से नहीं कटेगा तो संख्या नहीं कटेगी। ऐसे पी और क्यू चार और दो ले लें तो चार दो छः और प्लस दो आठ, क्या तीन से कट रहा है, नहीं। अब हमारे पास दो ऑप्शन है जिसमें पी और क्यू की वैल्यू हो सकती है। अब आते हैं हम ग्यारह से डिविजिबिलिटी चेक करते हैं। ग्यारह से डिविजिबिलिटी क्या कहती है, ग्यारह से डिविजिबिलिटी कहती है कि पहले संख्या लिखो, आपने लिखा six seven four P Q zero. ग्यारह का डिविजिबिलिटी रूल कहता है अल्टरनेट डिजिट का सम ले लो, छः चार दस प्लस पी, और जो बची संख्या है seven plus P plus zero, इनका सम ले लो तो सेवन प्लस पी हो जाएगा, सेवन प्लस क्यू हो जाएगा। एक मिनट, ये दस प्लस क्यू हुआ है, ये दस प्लस क्यू हुआ है, और ऊपर कितना बच रहा है, ऊपर बच रहा है आपका सात प्लस पी। अब इन दोनों का डिफरेंस ले लो, जो सम लिया अल्टरनेट डिजिट का उनका डिफरेंस ले लो, तो डिफरेंस लोगे तो कितना आ जाएगा, पी माइनस क्यू माइनस तीन। अगर ये जो डिफरेंस है ये जीरो है या ग्यारह के टेबल का है तभी ये संख्या हमारी कटेगी किससे, ग्यारह से। अब अगर हम इसको जीरो लेते हैं तो p माइनस क्यू बराबर तीन हो जाएगा, और यानी p माइनस क्यू की एक वैल्यू तीन आ गई। और अगर हम इसको ग्यारह लेते हैं तो p माइनस क्यू बराबर चौदह, जो कि p भी नौ से छोटा है q भी नौ से छोटा है, तो p माइनस क्यू कभी चौदह नहीं हो सकता, यानी p माइनस क्यू तीन हो गया। अब कौन से ऑप्शन में p माइनस क्यू तीन है, तो आपका थर्ड ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन में, तो आपका करेक्ट आंसर। इस प्रश्न को देखो, कहा कि एक पुलिस वाला है एक थीप को साढ़े चार सौ मीटर दूरी पे देखता है, ये दूरी है साढ़े चार सौ मीटर, यहाँ पे खड़ा है पुलिसमैन, ठीक है, तोंद पुला की, यहाँ पे है थीप पतला सा भागने वाला, ठीक है, थीप इधर भागता है, पुलिस भी इधर, क्योंकि पकड़ना है तो सेम डायरेक्शन में भागना पड़ेगा। कहा कि when the policeman started chasing the him, यानी कि पुलिस ने दौड़ाना शुरू किया चोर को, तो चोर और चोर भी भागना चाहिए, चोर रुक तो जाएगा नहीं कि भैया आओ मुझे पकड़ लो, मैं चोर हूँ, मैं अपना गुनाह कबूल करता हूँ, ठीक है, अंगुल माली तो है नहीं। तो आपने कहा कि भैया चोर भी भाग गया और पुलिस भी भाग रहा है। कहा कि रेशियो ऑफ स्पीड थीप और पुलिस की जो स्पीड है उसका रेशियो सेवन रेशियो एट है, यानी चोर सात से भाग रहा है, पुलिस आठ से। तो आपसे कहा गया कितना डिस्टेंस रन करने के बाद पुलिसमैन थीप को पकड़ लेगा। एक बात बताओ, अगर मैं मान लूँ टी टाइम बाद पकड़ लेता है तो आठ की स्पीड से आठ टी ए रन करेगा और सात की स्पीड से सात टी ए रन करेगा। आपको पता है कि पुलिस को कितनी दूरी रन करनी पड़ेगी, देखो यहाँ से पुलिस दौड़ा यहाँ तक सात टी तक, और ये भाई साहब कितना दौड़ देंगे, अगर मान लो टी टाइम बाद पकड़ते यानी ये भी यहाँ तक पकड़ने जाएंगे। समझ में आया आपको? <clears throat> एक बात बताओ, फिर से समझो, आपसे मैंने कहा कि आठ मतलब टी समय बाद अगर ये पकड़ लेते हैं तो आठ टी इतना हो गया, और ये इतनी देर में कितना दौड़ेगा सात टी, यानी इतनी दूरी सात टी है, इतनी दूरी आठ टी है, तो आप कहेंगे सात टी ये है और साढ़े चार सौ, यानी सात टी प्लस साढ़े चार सौ बराबर आठ टी, यानी यहाँ से हमारा टी बराबर कितना हो गया भैया, टी बराबर साढ़े चार सौ, टी बराबर साढ़े चार सौ, यानी साढ़े चार सौ टाइम बाद, साढ़े चार सौ टाइम बाद वो पकड़ लेगा। कौन? पुलिस वाला साढ़े चार सौ टाइम बाद पकड़ लेगा। अब आठ की स्पीड से साढ़े चार सौ, आठ की स्पीड से साढ़े चार सौ सेकंड में, ये मान लो मीटर, यहाँ पे सात अनुपात आठ नहीं होना चाहिए, सात मीटर पर सेकंड और आठ मीटर पर सेकंड होना चाहिए। तो आठ की स्पीड से साढ़े चार सौ सेकंड में कितनी दूरी दौड़ जाएगा, आठ गुणे साढ़े चार सौ यानी छत्तीस सौ मीटर, छत्तीस सौ मीटर तीन दशमलव छः किलोमीटर के बराबर है। अगर आपको नहीं समझ आया तो फिर से समझो। देखो ये भाई साहब आठ टी दौड़ेंगे, या ऐसे समझो मान लो टी टाइम बाद पकड़ता है तो ये टी टाइम बाद यहाँ कहीं पे मिल जाता है, मिल जाता है, यानी कि ये आठ टी दौड़ा, ये भाई साहब यहाँ से सात टी। अब दोनों बराबर दूरी चलते हैं। आपको पता है चोर ऑलरेडी साढ़े चार सौ मीटर रन कर चुका था, सात टी और चला, यानी चोर द्वारा चली गई दूरी सात टी प्लस साढ़े चार सौ और पुलिस द्वारा चली गई दूरी आठ टी, तो दोनों जब बराबर हो गए तभी तो पकड़ पा गए। यहाँ से टी बराबर साढ़े चार सौ। हमसे पूछा गया कि कितनी दूर पुलिसमैन, पुलिसमैन की स्पीड है आठ, साढ़े चार सौ सेकंड में छत्तीस, तो यहाँ पे मीटर पर सेकंड करोगे तभी उत्तर आएगा, अदरवाइज ये प्रश्न गलत कह सकते हो। क्या कहा गया, length of side of a cube, side दिया गया ए बराबर दिया गया फाइव पॉइंट सिक्स, कितना दिया गया फाइव पॉइंट सिक्स। आपसे कहा कि what is volume of largest sphere that can be taken out. देखो अगर कोई क्यूब है, क्यूब कैसे होता है, इस तरह से, इससे लार्जेस्ट स्फीयर जो निकल सकता है उसकी जो रेडियस होगी, लार्जेस्ट स्फीयर जो निकलेगा उसकी जो रेडियस होगी वो इसकी साइड की, क्यूब की साइड की आधे के बराबर होगी, ठीक है। यानी उसकी साइड कितनी हो जाएगी, मतलब उस रेडियस कितनी हो जाएगी, पाँच दशमलव छः का आधा, यानी टू पॉइंट एट क्या आ गया, रेडियस आ गया। अब उसका क्या पूछा गया है, वॉल्यूम। वॉल्यूम क्या होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, तो वैल्यू पुट कर दो फटाफट, लिखो चार बटे तीन गुणे पाई बाईस बटे सात गुणे R cube two point eight into two point eight into two point eight. अब यहाँ पे तो कैलकुलेशन करना पड़ेगा आपको, ठीक है। देखो सात से काटोगे जीरो पॉइंट चार हो जाएगा, तीन से कट रहा है कुछ नहीं कट रहा है। अब आपको गुणा करना पड़ेगा, सीधे सीधे गुणा करेंगे। देखो two point eight into two point eight सात सौ चौरासी होता है, सात सौ चौरासी ये हो गया, यानी सेवन पॉइंट एट फोर ये हो गया, ठीक है। सेवन पॉइंट एट फोर और ये कितना हो गया, चार गुणे चार एक दशमलव छः, एक दशमलव छः गुणे बाईस कितना हो जाएगा, तीन सौ बावन, ठीक है। तो तीन दशमलव पैंतीस दशमलव कितना हो जाएगा, पैंतीस दशमलव दो। इसमें गुणा करना है पैंतीस दशमलव दो से और डिवाइड कर देना है तीन से। तीन से अगर हम इसको काटें तो तीन से कितना हो जाएगा, ग्यारह दशमलव सात, ग्यारह दशमलव सात का सात दशमलव आठ चार में गुणा कर देंगे, आपका आंसर इक्यानवे पॉइंट नौ आठ के करीब हो जाएगा। कर्व्ड सरफेस एरिया दिया गया किसके लिए, स्फीयर के लिए। कर्व्ड सरफेस एरिया स्फीयर के लिए कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, ये बराबर दिया गया एक सौ चौवन, कितना दिया गया वन फाइव फोर। आपसे कहा गया वॉल्यूम निकालना है। आपको पता है, मैंने आपको बताया कि अगर कर्व्ड सरफेस एरिया दिया रहे तो उसमें आर बाई थ्री से अगर हम गुणा कर दें तो आपका वॉल्यूम आ जाता है। अब आर पहले निकालना जरूरी है। Four pi r square, four pi कितना हो जाएगा अट्ठासी बटे सात, तो ये सात बटे अट्ठासी इधर लिख लेंगे, दो से काट दो, ग्यारह से काट दो या बाईस से काट दो, बाईस चौको अट्ठासी, बाईस सत्ते एक सौ चौवन, यानी आर स्क्वायर बराबर सात स्क्वायर बटे चार, यानी आर बराबर कितना हो गया सात बटे दो। हमें गुणा किससे करना है, आर बटे तीन से, यानी सात बटे छः से गुणा कर दो इसमें, यानी एक सौ चौवन में सात बटे छः से गुणा करोगे बस आपका आंसर आ जाएगा। आपको पता है कि एक सौ चौवन में सात बटे छः से गुणा करेंगे तो ये तो आएगा नहीं। एक सौ चौवन गुणे सात कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, यानी एक हज़ार अठहत्तर। <clears throat> इसमें छः से डिवाइड करना है, छः से काटोगे छः का नम छः, चार सैंतालीस, छः सत्ते बयालीस, पाँच अट्ठावन, छः नौ चौवन, point something something. X plus one by x बराबर माइनस चौदह दिया गया, तो हम कह सकते हैं कि x square plus one upon x square क्या हो, या x minus one by x निकाल लो। X minus one by x क्या होता है, x minus one by x बराबर ऑलवेज होता है x plus one by x का होल स्क्वायर यानी एक सौ छियानबे minus four into x into one by x यानी कि माइनस फोर कर लेना। समझ है, यानी आपको पता होना चाहिए x minus one by x कितना होता है, अंडर रूट में x plus one by x का होल स्क्वायर माइनस फोर। तो यहाँ से ये अंडर रूट एक सौ बानवे हो गया। एक सौ बानवे को हम क्या लिख सकते हैं, एक सौ बानवे कैन बी रिटर्न है चौंसठ गुणे तीन, चौंसठ का वर्गमूल आठ हो जाएगा, यानी आठ रूट तीन लिखा हुआ है। X minus one by x बराबर आठ रूट तीन है, x plus one by x minus चौदह, x square minus one upon x square कितना हो जाएगा, x plus one by x into x minus one by x, तो माइनस चौदह गुणे आठ रूट तीन यानी कि माइनस एक सौ बारह रूट तीन। अच्छा एक चीज़ और बताओ, कहा गया अब माइनस एक सौ बारह रूट तीन क्यों नहीं हुआ, क्योंकि ये वाला दिया गया था। अब मुझे मान लो ये ना दिखता तो मैं आंसर गलत मार्क करने वाला था। X अगर माइनस एक से छोटा है, यानी कि x माइनस एक से छोटा है, तो x minus one by x की वैल्यू हमेशा निगेटिव होगी, और अगर x minus one by x negative हो गया, x plus one by x negative है, तो x square minus one upon x square minus minus plus हो जाएगा एक सौ बारह रूट तीन। इस प्रश्न को पढ़ो और उत्तर करो। कहा गया ये जो गिवन टेबल है इसको पढ़ो और उत्तर दो। कहा गया table shows number of donuts sold by, donut से सोल्ड कर, सेल करते हैं, तीन स्टोर है अलग अलग महीनों में। अगर what is ratio of total number of donut sold by store P and R together in October, P और आर का अक्टूबर में, अक्टूबर कहाँ पे, यहाँ पे, पी और आर का टोटल कितना हो गया नौ सौ, एक सौ, हज़ार पचासी हो गया। इसका रेशियो किससे निकालना है, total number of donuts Q R का, क्यू और आर का, क्यू और आर का जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा अट्ठारह सौ पैंसठ। इसका रेशियो निकालना है, पाँच से काट देंगे आंसर आ जाएगा। जीरो पॉइंट पाँच बीस का कितना परसेंट है, आप कहेंगे जीरो पॉइंट पाँच सौ का कितना परसेंट है, जीरो पॉइंट पाँच परसेंट। तो अगर उसका पांचवा हिस्से का पूछा जाए तो गुणे पाँच लगा देंगे, यानी कि टू पॉइंट फाइव परसेंट। सुंदर सा प्रश्न है, कहा गया ए बी सी ट्रायंगल है, ए डी एंगल बाइसेक्टर है, ए बी सी कोई ट्रायंगल है, A B C A D bisector है, यानी ये बराबर इसके। अब अगर एंगल बाइसेक्टर है तो एंगल बाइसेक्टर थ्योरम कहती है ए बी बराबर आठ पॉइंट चार दिया गया, ए सी बराबर पाँच दशमलव छः दिया गया, अगर डी सी टू पॉइंट एट है तो आप हमेशा याद रखना, ठीक है, हमेशा याद रखना कि अगर ए डी एंगल बाइसेक्टर है तो इसका इसका जो रेशियो होगा वही इसका इसका होगा। इसका देखो टू पॉइंट एट टू जा, तो यहाँ पे भी जो संख्या आएगी उसका टू जा एट पॉइंट फोर होगा, यानी यहाँ पे क्या आ जाएगा फोर पॉइंट टू। अब आपसे पूछा क्या गया था, ये फोर पॉइंट टू हो गया, ये फोर पॉइंट टू है, ये टू पॉइंट एट, तो पूरा कितना हो जाएगा दोनों का सम सात। एक होटल बारह परसेंट का डिस्काउंट देता है दो या उससे ज़्यादा रूम बुक करने पर। होटल पाँच परसेंट का डिस्काउंट करता है अगर आप एस बी आई का कार्ड से पे करते हो, ठीक है। राकेश दो रूम बुक करता है होटल में पंद्रह सौ के रेट से, यानी कि तीन हज़ार का रूम हो गया।
कितने का रूम हो गया? तीन हज़ार का, ठीक है। अब कहा गया ये एस बी आई के सिल्वर कार्ड से पे करता है, पाँच परसेंट का डिस्काउंट मिला होगा, ठीक है, ठीक। अब आपसे कहा गया कितना पे करता है, तीन हज़ार रुपये उसके रूम का हुआ था, बारह परसेंट तो पहले वो झटका ले गया, बारह परसेंट का मतलब कि तीन सौ साठ रुपये का पहले ही कमी मिल चुकी है उसे, ठीक है। यानी कितने का बचा? छब्बीस सौ चालीस का, उस पर भी पाँच परसेंट लगा दो तो छब्बीस का पाँच परसेंट कितना होता है? एक सौ तीस, एक सौ तीस और दो, एक सौ बत्तीस रुपये का और डिस्काउंट हुआ, एक सौ बत्तीस का और डिस्काउंट करोगे तो पच्चीस सौ आठ रुपये दे के आएंगे। या आप क्या काम कर सकते हैं, बारह पाँच का सक्सेसिव निकाल लेते हैं, बारह और पाँच का सक्सेसिव कितना हो जाएगा? सोलह दशमलव चार। आर जो है जॉगिंग करता है twice the speed of walking, ठीक है, और आर जो है twice the speed of walking से जॉगिंग करता है, ठीक है, और रन करता है जॉगिंग की स्पीड से दो गुनी स्पीड से। अपने ऑफिस से घर तक वो आधी दूरी वॉकिंग से और आधी दूरी जॉगिंग से तय करता है। कहा गया उसके ऑफिस से घर तक आधी दूरी जॉगिंग से जाता है और वापस दौड़ते हुए रनिंग से आता है, ठीक है। जाते हुए आधी दूरी जॉगिंग से, आधी दूरी आधी दूरी वॉकिंग से और वापस आते टाइम आधी दूरी जॉगिंग से, आधी दूरी दूरी रनिंग से वो कवर करता है। कहा गया उसकी एवरेज स्पीड कितनी होगी उससे घर से ऑफिस तक, ऑफिस से घर तक, अगर उसका जो दूरी है उसके घर से मतलब ऑफिस की दस किलोमीटर है और वो पाँच किलोमीटर से वॉक करता है, तो अगर वॉक पाँच किलोमीटर प्रति घंटे से करता है, यहाँ पे लिख लो वॉकिंग फाइव किलोमीटर प्रति आवर, तो आपसे कहा गया कि जॉग कितने से करता है, दो गुना से, यानी जॉगिंग कितनी हो जाएगी, पाँच का दो गुना दस, और रनिंग की स्पीड कितनी हो जाएगी, जॉगिंग की स्पीड की दो गुनी, यानी रनिंग बीस से करता है। अब देखो कितने से करता है, बीस से करता है। अब प्रश्न में जो कहा गया उस पर आते हैं। कहा गया कि दस किलोमीटर टोटल दूरी थी, दस किलोमीटर से पहले हाफ जाते हुए पहले हाफ वॉकिंग से जाता है, पाँच किलोमीटर अगर वॉकिंग से जाएगा तो एक घंटे लगेंगे, बाकी जॉगिंग से जाते हैं यानी पाँच किलोमीटर बचा था उसको दस से जाएगा यानी जीरो पॉइंट फाइव घंटे लगेंगे, यानी टोटल जाते हुए टाइम लगा एक पॉइंट पाँच घंटे। आते हुए अगर हम बात करें तो आते हुए वो आधी डिस्टेंस जॉगिंग से पाँच किलोमीटर दस के स्पीड से यानी कि जीरो पॉइंट फाइव आवर्स लगे होंगे, और आधी दूरी रनिंग से यानी कि कितनी आप कहेंगे कि पाँच किलोमीटर बीस की स्पीड से यानी कि एक बटे चार यानी zero point two five hours और लगे। यानी टोटल टाइम कितना लगा, डेढ़ आधा दो और दो दशमलव दो पाँच, दो दशमलव दो पाँच मतलब कितना हो गया नौ बटे चार, ये टाइम है, नौ बटे चार टाइम लगा। टोटल स्पीड कितनी, टोटल डिस्टेंस कितनी थी, दस गया दस आया बीस, तो एवरेज स्पीड कितनी हो जाएगी, total speed total distance upon time, total time इतना है, स्पीड इतना है, तो बीस बटे नौ बटे चार यानी अस्सी बटे नौ। ये प्रश्न बेसिक से क्यों करवाया, क्योंकि ऐसे प्रश्न प्रोन टू एरर होते हैं, यानी कि गलतियां हो सकती हैं। अगर प्रेजेंट एज का रेशियो तीन अनुपात पाँच है, तीन अनुपात पाँच, सात साल बाद उनकी आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच हो जाएगा, ठीक है। एक बात बताओ, <laughs> कांस्टेंट तो रहेगा नहीं, तो आप पाँच ऐसा गुणा करो चार में, मतलब इस रेशियो में, ताकि ये पाँच से बड़ा हो जाए, दोनों बड़ा हो जाए, दो से गुणा कर देते हैं आठ और दस। अब एक बात बताओ, <clears throat> तीन से आठ हो गया, पाँच से दस। मान लो सात साल बाद इनकी आयु का अनुपात, सात साल बाद जो अनुपात चार अनुपात पाँच था उसको हमने आठ अनुपात दस दे के लिया, क्योंकि चार अनुपात पाँच आठ अनुपात दस बराबर, यानी कि रेशियो में पाँच का डिफरेंस जो है वो वर्षों में सात के बराबर है। तो आपसे प्रेजेंट एज ऑफ रमेश पूछा गया, आपने कहा पाँच रेशियो कितने के बराबर है, सात वर्ष के। ये किसकी आयु थी, रमेश की, यानी रमेश की आयु पाँच रेशियो है जो कि सात वर्ष के बराबर है। यह प्रश्न मुझे नहीं लगता करवाने की जरूरत है। अगर आपको के स्क्वायर के power four plus one upon के पावर फोर बराबर सैंतालीस दे दिया गया तो के square plus one upon के स्क्वायर अंडर रूट सैंतालीस प्लस दो यानी कि अंडर रूट उनचास यानी कि सात हो गया। अगर के square plus one upon के स्क्वायर सात है तो के प्लस वन बाई के कितना हो जाएगा, अंडर रूट में सात प्लस दो यानी अंडर रूट नौ यानी इसकी वैल्यू तीन। और अगर के प्लस वन बाई के तीन है तो के cube plus one upon के क्यूब कितना हो जाएगा, इसका क्यूब सत्ताईस माइनस तीन गुणे तीन नौ, तो सत्ताईस माइनस नौ अठारह। राम ने एक घर चालीस कितने का बेचा, चार लाख का, बीस परसेंट लॉस पे, यानी उसका क्रय मूल्य कितना होगा, पाँच लाख। कहा गया कितने पे बेचे ताकि पाँच परसेंट का प्रॉफिट हो, पाँच लाख का पच्चीस पर, पाँच, पाँच लाख का पाँच परसेंट पच्चीस हज़ार, यानी उसे कितने में बेचना पड़ेगा, पाँच लाख पच्चीस हज़ार में। देखो एस सी एफ पूछा गया तो पहले तो दस निकाल लो दोनों से, दस निकल गया। इसमें देखो ग्यारह, ग्यारह से एक सौ अट्ठानवे पूरा पूरा कट रहा है। तो आपको बता दूं अगर ए और बी दो संख्याएं हैं और ए से बी पूरा पूरा कट रहा है तो इनका एच सी एफ जो होता है वो छोटी वाली संख्या और एल सी एम बड़ी वाली संख्या होती है। तो छोटी वाली संख्या एच सी एफ हो गई और एल सी एम की बात करें तो ये वाली संख्या एल सी एम हो जाएगी। ए प्लस बी का whole cube plus A minus B का होल क्यूब, फॉर्मूला आपको पता होगा, ये होता है two times of A cube यानी एक्स का क्यूब, एक्स का cube plus three A B square यानी three into A X into B square, दो वाई का स्क्वायर चार वाई स्क्वायर। अब दो का गुणा कर दो तो दो एक्स क्यूब हो गया प्लस दो तिया आठ चौको दो तिया छः चौको चौबीस एक्स वाई स्क्वायर, ये आपका फॉर्मूला होता है, याद रखना। ए प्लस बी का whole cube plus A minus B का होल क्यूब क्या होता है, two times of A cube, two times of A cube plus three A B square plus three A B square, two into होगा, ठीक है। बावन सौ पचास रुपये कितने साल में अट्ठानवे सौ सत्तर हो जाएगा, ग्यारह परसेंट प्रतिवर्ष सिंपल इंटरेस्ट। बावन सौ पचास से होना कितना है, अट्ठानवे सौ सत्तर, यानी बढ़ना कितना है छियालीस सौ बीस, छियालीस सौ बीस बढ़ना है। आपको पता है ग्यारह परसेंट इसका कितना हो जाएगा, ग्यारह परसेंट कितना हो जाएगा, पाँच, इसका दस परसेंट हो जाएगा पाँच सौ पच्चीस, ग्यारह परसेंट यानी बावन पॉइंट पाँच इसमें और जोड़ दो, यानी कि एक साल में इसे मिलता है पाँच सौ सतहत्तर पॉइंट पाँच, तो छियालीस सौ बीस कितने में मिलेगा, इसके बटे पाँच सौ सतहत्तर पॉइंट पाँच कर देंगे, आठ टाइम्स जाएगा, देख लेना, चेक कर लेना, आठ पंचे चालीस, आठ सत्ते छप्पन, चार साठ, आठ सत्ते छप्पन और छः, पता नहीं क्या, आठ से डिवाइड करना, पाँच चौवालीस सौ, ठीक है, आठ साल में हो जाएगा। अरे पाँच सौ अट्ठे चार सौ ऐसे कर लेना, बाकी देख लेना कहीं गलती तो नहीं करी है। कहा गया कि ये जो है वो बाइक और ट्रक का प्रोडक्शन दिखाता है अलग अलग कंपनियां। कहा गया what is ratio of production of truck by company H and I together और जे और के, एच और आई, जे और के।
किसका? Ratio of production of truck, truck का रेशियो बताना है, इसका ट्रक का और इसका बाइक का। ट्रक इधर सात सौ बनाती है एच और आई मिलके, और ये बाइक कितना बनाती है? साढ़े सात सौ। पचास से काट दो, पंद्रह, पचास से काटो, पता है ना ये प्रश्न कैसे होगा। Sine theta plus cos theta दिया गया, अगर मैं स्क्वायर कर दूं तो sine square theta plus cos square theta यानी कि one plus two A B यानी two sine theta cos theta मिल जाएगा। इससे आप पूछोगे क्या हो रहा है, मैंने कहा रुक सुनो तो <laughs> ये हो गया, कितना हो गया, ये आपका हो गया रूट तीन माइनस वन का होल स्क्वायर यानी कि ए माइनस बी का whole square, A square plus B square यानी कि four minus two root three upon ये दो रूट दो का स्क्वायर यानी कि चार दूनी आठ, ये हो गया। अगर मैं यहाँ पे देखो, अगर मैं एक काम करूँ, इसमें दो से डिवाइड कर दूँ तो ये मिलेगा दो minus root three upon four, दो minus root three upon four, one इधर चला जाएगा तो हो जाएगा minus root three minus two by four, minus common ले लो तो ये प्लस हो जाएगा, यानी root three plus two by four इसकी वैल्यू हो गई, two sine theta plus cos theta, two sine theta cos, तो दो इधर चलाएगा तो ये बटे में आठ हो जाएगा। यहाँ पे मिटा दे रहा हूँ इसको, यानी कि दो इधर आ गया तो बटे में आठ हो गया। मैं इस वजह से सिंप्लीफाई इतने में कर ले रहा हूँ कि एग्जाम में आपको दिमाग ना लगा। अब tan theta plus cot theta को अगर सॉल्व करोगे तो आपका tan theta plus cot theta क्या होता है भाई साहब, साइन थीटा बटे कॉस थीटा ये हो गया, लिख लो साइन थीटा बटे कॉस थीटा। हमारी वैल्यू किसकी आई, साइन थीटा कॉस थीटा की। इतना समझ में आ गया सबको। अब यहाँ पे हम ये वैल्यू किसकी आई है, साइन थीटा कॉस थीटा की। साइन थीटा कॉस थीटा हमारी वैल्यू दे गया, ये इतनी वैल्यू है, ठीक है। अब हमें निकालना क्या है, tan theta plus cot theta. Tan theta plus cot theta अगर आपको नॉर्मल सा पता है, ये साइन थीटा बटे कॉस थीटा कॉस थीटा बटे साइन थीटा, हर बराबर करेंगे तो ऊपर sine square theta plus cos square theta यानी कि वन और बटे साइन थीटा कॉस थीटा का आपस में गुणा, यानी इसकी वैल्यू इतनी हो जाएगी। अब समझ आया क्यों मैंने किया था, तो वन बटे में ये, तो वन बटे में करोगे तो ये हो जाएगा माइनस आठ बटे टू प्लस रूट तीन, टू माइनस रूट तीन से ऊपर नीचे गुणा कर दो, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, टू माइनस रूट तीन से ऊपर गुणा, टू माइनस रूट तीन से नीचे गुणा, नीचे टू माइनस रूट तीन से गुणा करोगे दो का स्क्वायर चार, ठीक है, और ये क्या बचेगा, माइनस रूट तीन का स्क्वायर यानी कि माइनस तीन बचेगा, माइनस तीन बचेगा, यानी कि आपका नीचे, अरे यार इसको ऐसे लिख रहे हैं तो हमने टू माइनस रूट थ्री से गुणा करा तो एक मिनट और, हाँ टू माइनस रूट थ्री से हमने गुणा किया तो टू माइनस रूट थ्री से ऊपर गुणा, टू माइनस रूट थ्री से नीचे गुणा, ठीक है, टू माइनस रूट थ्री से नीचे। अब आप देखो ए स्क्वायर टू का स्क्वायर फोर माइनस रूट तीन का स्क्वायर तीन, चार माइनस तीन एक, तो ये नीचे खत्म हो गया। माइनस का गुणा कर दो तो आठ, माइनस का अगर गुणा करोगे तो कितना आएगा, आठ तो है ही, माइनस टू प्लस रूट तीन यानी कि रूट थ्री माइनस टू, बस आपका आंसर हो जाएगा। लो भैया, कहा गया त्रिभुज ए बी सी में बाइसेक्टर भी ए सी का, पहले बी ए सी इसका जो बाइसेक्टर, यहाँ पे मान लो बाइसेक्टर आता है, ठीक है, वो बी सी को डी पे काटता है, बी सी को डी पे काटता है। ए बी बराबर दस है, ए सी बराबर चौदह है, तो बी डी अनुपात डी सी, आपको पता है एंगल बाइसेक्टर थ्योरम कहती है कि ए बी और ए सी का जो रेशियो होगा वही बी डी और डी सी का रेशियो होगा, तो दो पंचे दस, दो सत्ते चौदह, यानी इनका रेशियो फाइव रेशियो सेवन हो गया। साइन थीटा आठ बटे सत्रह है, फटाफट देखो ये थीटा अगर हो तो साइन थीटा यानी कि ये आठ है ये सत्रह है, तो ये कितना हो जाएगा पंद्रह। तो आपसे टेन थीटा पूछा गया, निकाल लो। आपको मैंने एक चीज़ बताई है कि सेक ए बराबर कॉसेक बी कब होता है, जो ए प्लस बी बराबर नब्बे, यानी two theta plus theta minus thirty six, यानी three theta minus thirty six बराबर नब्बे, यानी थ्री थीटा बराबर वन ट्वेंटी सिक्स, यानी थीटा बराबर फोर्टी टू। ये पता है ना, सेक ए बराबर कॉसेक बी अगर ए प्लस बी बराबर नब्बे अंश, ये लिख लेना। पाई चार्ट पढ़ो और उत्तर दो। आपसे कहा गया तीन सौ स्टूडेंट हैं, अटेंड करते हैं summer camp. Every child was allowed to opt only one activity. The total number of student who opted for yoga and painting taken together is how much less than, यानी योगा और पेंटिंग, योगा कौन सा है, ये वाला, ठीक है, योगा ये वाला है, एक मिनट एक मिनट, <clears throat> योगा ये वाला है और पेंटिंग कौन सा वाला है, ये वाला है। दोनों ने मिलके तीस परसेंट लोग ये चूज करते हैं। कहा गया ये जो है कितना कम है जो म्यूजिक और डांस लेते हैं। म्यूजिक कौन सा है, ये वाला, डांस कौन सा है, ये वाला। चौबीस सोलह चालीस परसेंट, दोनों का डिफरेंस दस परसेंट। आपको पता है टोटल स्टूडेंट तीन सौ थे तो दस परसेंट में कहा गया following table shows amount of annual rainfall. Annual rainfall आपको दिया गया अलग अलग शहरों में अलग अलग साल में। कहा गया how many states have witnessed an increase in amount of annual rainfall, यानी इंक्रीज होता है annual rainfall continuously for two times in immediate years. Continuously होना चाहिए दो बार और इमीडिएट ईयर्स में, सॉरी सॉरी सॉरी, अब बताओ कॉन्टिन्यूसली टू इयर्स इमीडिएट ईयर्स में, बताओ कहाँ कहाँ पे हो रहा है। अगर मैं बात करूँ 2015 से 16 में बढ़ा, 16 से 17 में नहीं बढ़ा, फिर 16 से 17 में घटा, 16 से 17 में बढ़ा, लेकिन 17 से 18 में घट गया। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ 80 से इक्यासी, इक्यासी से बयासी, देखो 80 से इक्यासी बढ़ा, इमीडिएट ईयर्स में होना चाहिए, एक स्टेट हो गया। दूसरा देखो सत्तर से चौहत्तर, चौहत्तर से पचहत्तर, दूसरे स्टेट में भी हो रहा है। यहाँ पे देखें छियानवे से सत्तानवे, सत्तानवे से अट्ठानवे, यहाँ पे भी बढ़ रहा है। अगर हम यहाँ पे देखें तो चौहत्तर से पचहत्तर, पचहत्तर नहीं, इसमें नहीं हो रहा है। अगर यहाँ पे देखें सड़सठ से अड़सठ, अड़सठ से सत्तर, चौथे स्टेट में भी हो गया। अगर यहाँ पे देखें तो कहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है। यहाँ पे देखें इकहत्तर से पचहत्तर नहीं हो रहा है। यहाँ पे देखो उनसठ से साठ, साठ से इकसठ, तो कितने स्टेट हैं, एक दो तीन चार और पाँच स्टेट ऐसे हैं जिसमें लगातार दो सालों में वृद्धि हुई है। टाइम एंड वर्क का प्रश्न हिंदी में कहा गया Numan can complete half of work that Gagan does in four by five time, यानी कि मान लो गगन पाँच घंटे में कोई काम पूरा का पूरा कर देता है, एक यूनिट यानी कि कंप्लीट काम कर देता है, तो उसके चार बटे पाँच हिस्से में यानी कि चार घंटे में नुमन इसका आधा काम करता है, चार घंटे में आधा काम करता है, यानी पूरा काम करने में नुमन को आठ घंटे लगते हैं और गगन को पाँच घंटे लगते हैं। कहा यदि वे एक साथ एक कार्य को पूरा करने में सोलह दिन लगाते हैं, अब एक बात बताओ, एक पाँच दिन में करता है, एक आठ दिन में, तो दोनों मिलकर पाँच गुणे आठ बटे पाँच धन आठ यानी चालीस बटे तेरह दिन में करना चाहिए। चालीस बटे तेरह बराबर दिया गया सोलह, चालीस बटे तेरह यूनिट बराबर सोलह, तो कहा गया गगन यानी कि पाँच बराबर कितना होगा, अगर चालीस बटे तेरह बराबर सोलह है तो पाँच बराबर कितना होगा, चालीस बटे तेरह यूनिट बराबर सोलह यानी एक यूनिट बराबर कितना हो जाएगा सोलह गुणे तेरह बटे चालीस। तो गगन पाँच दिन में करते हैं यानी कि पाँच बराबर कितना हो जाएगा, गुणे में पाँच लगा दो, ये तेरह है भाई साहब, ठीक है। अब देखो सोलह पंचे अस्सी, चालीस से कटेगा दो, दो गुणे तेरह यानी कि छब्बीस दिन। क्लियर हो गया। तो ये थे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन। आज मैं बारीकी से इस वजह से गया ताकि आपको समझ में आ गया, कुछ लोग कह रहे थे समझ नहीं आ रहा है। चलो अगले, अ, वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए bye, take care, love you all. पढ़ते रहें, लिखते रहें, बढ़ते रहें आगे, जल्द ही।